उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा पुलिस को आम जनता से अच्छा व्यवहार करने के लिए निर्देश किया जाता है, लेकिन ऐसा लगता है उत्तर प्रदेश पुलिस ने तो उत्तर प्रदेश सरकार की किरकिरी कराने का बीड़ा उठा लिया हो। ताज़ा मामला जनपद मैनपुरी का है, जहाँ पुलिस पर आरोप है कि पुलिस ने जिला प्रशासन के इशारे पर बेगुनाह लोगों पर मुकदमा दर्ज लिया है। पीड़ित लोगों का कहना है कि पुलिस ने बिना नोटिस दिए, बिना जाँच किए तेरह लोगों के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया है।
सर क्या नाम है आपका?
अहिबरन सिंह लोधी राजपूत, अखिल भारतीय लोधी महासभा के मैं जिलाध्यक्ष हूँ।
सर एक प्रेस वार्ता रखी है आपने, क्या किस मामले को लेकर रखी है?
एक ज़मीन का हमने एग्रीमेंट कराया है, जिससे हम आगे समय में उसका मतलब पैसा के अभाव में मैंने एग्रीमेंट कराया है और बैनामा इसका अभी मैंने नहीं कराया है और बैनामा जब पैसा की व्यवस्था हो जाती उसके बाद बैनामा हम कराते। और इसी संदर्भ में हमारे प्रशासन के अधिकारी उस ज़मीन पर पहुँच जाते हैं और हमारे वहाँ कुछ किसान भाई वहाँ बैठे थे, अपनी खेती की रखवाली कर रहे थे। रखवाली करने के बाद तुरंत उनको उठा लिया जाता है। उठाने के बाद कोतवाली लाया जाता है और उनको संगीन धाराओं में जेल भेज दिया भेज दिया जाता है। हम लोगों को बगैर नोटिस दिए सीधी एफआईआर संगीन धाराओं में की गई है। मैं आप लोगों को अवगत कराना चाहता हूँ कि बिना नोटिस दिए, बिना सूचना दिए सीधे सीधे किसी व्यक्ति को अपराधी बनाना बहुत ही गलत है। मैं क्या कहूँ आपसे, और जब मैंने बात की लोगों से तो प्रशासन का कहने का मतलब ये है कि ये बूढ़ा क्षेत्र है, आप यहाँ पर प्लाटिंग कर रहे हैं। मैंने कोई प्लाटिंग नहीं की अपने हाथों से, ना मैंने कोई बैनामा किया मेरे हाथों से। मेरे नाम जब ज़मीन ही नहीं है तो मैं बैनामा क्या करूँगा। अभी तो मैंने एग्रीमेंट कराया था, एग्रीमेंट कराने के बाद ज़मीन बिकती है, मैंने कोई ऐसी ज़मीन बेचा खूची नहीं की है।
अब इतना मामला सब कुछ हुआ है, लेकिन इसमें क्या मांगें आपकी रहेंगी?
मैं प्रशासन से अनुरोध करता हूँ कि ऐसी कोई कार्रवाई ना करें और यदि हम लोगों को निर्दोष फंसाया जाता है, मैंने हमारे अखिल भारतीय लोधी महासभा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जी हैं, उनसे भी बात की है। हमारी राष्ट्रीय महा लोधी महासभा के वा के राष्ट्रीय अध्यक्ष आनंद भाई जी हैं, उनसे भी मैंने बात की है। वो लोग जल्दी आके बहुत ही एक बड़ी महापंचायत का आयोजन लोधी महासभा की तरफ से किया जाएगा। और जो यहाँ पर तानाशाही रवैया चल रहा है, उसके विरुद्ध हम लोग अपनी आवाज़ उठाएँगे और प्रशासन को ये अवगत कराएँगे कि ऐसी कार्रवाई दोबारा किसी व्यक्ति के प्रति ना की जाए, बगैर नोटिस दिए, बगैर सूचना दिए एफआईआर जो की गई है।
मांगों को ना पूरा होने की स्थिति में क्या कदम उठाया जाएगा?
मैं अपन अखिल भारतीय रोधी महासभा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जी द्वारा जब वो आएँगे बैठकर, वो ही निर्णय लेंगे अब इसको क्या करना है।
ज़मीन कहाँ पर है ये जिस पे विवाद चल रहा है?
ज़मीन जेल के जस्ट सामने दो तीन खेत छोड़ के आगे को है, जिसमें ज़मीन में, उस ज़मीन में जेल की बाउंड्री भी हो रही है और बूढ़ा क्षेत्र के नाम जब लिया जाता है तो कम से कम ईसन नदी से लगा के और पूरा कम से कम एक हज़ार मकान बने हुए हैं।
क्या?
और आपको अवगत कराएँ मैं कि क्या वो नुवास के पीछे विद्यापुर गांव, पूरा गांव बूढ़ा क्षेत्र में बना हुआ है। उसके बाद नंगला टाल पूरा बूढ़ा क्षेत्र में बना हुआ है, सेंट मैरी स्कूल बूढ़ा क्षेत्र में बना हुआ है, चांदेश्वर पूरा बूढ़ा क्षेत्र में बना हुआ है, विकास भवन के सामने पूरा बूढ़ा क्षेत्र में बना हुआ है और जो दीवानी रोड पर चौराहे से पुल से पूरा बूढ़ा क्षेत्र में बना हुआ है, आप बिद्रा आश्रम बूढ़ा क्षेत्र में बना हुआ है, पुसैना पूरा गांव बूढ़ा क्षेत्र में बना हुआ है और मॉल जो बने हैं बूढ़ा क्षेत्र में बने हैं और कुछ नक्शे भी पास हुए हैं। बिना नक्शे पास हुए कैसे मकान बन गए? मैं अपने प्रशासन अधिकारियों से अपनी यही बात रखना चाहता हूँ, यदि आप कार्रवाई करते, हमको सूचना देते, यदि आपकी बात ना मानते तो मैं दोषी था। मैंने मेरे बगैर नोटिस दिए हुए मेरे पर कार्रवाई की, मैं इसका घोर विरोध करता हूँ।
भैया आपका?
सनी त्रिपाठी।
सनी त्रिपाठी जो आपके पिताजी के ऊपर एक मुकदमा दर्ज किया गया है किस मामले में किया गया और पिताजी का नाम क्या था?
पिताजी का नाम श्री प्रदीप त्रिपाठी है।
कहाँ के रहने वाले थे?
हम लोग यहीं जेल चौराहे पर रहते हैं, लोहिया पार्क के सामने।
अच्छा ये मुकदमा किस संबंध में और किसने लिखवाया है?
छः जिला प्रशासन द्वारा मतलब लिखवाया गया मुकदमा और हम लोग की ज़मीन पड़ी हुई थी वहाँ पे।
जी।
मतलब पुश्तैनी ज़मीन है तो उस चक्कर में वो ज़मीन पड़ी थी, पड़ोस में चल रही थी प्लॉटिंग तो उसमें हम लोग का कोई मतलब भी नहीं है, प्लॉटिंग चल रही है अलग।
जी।
तो उसमें वो पिताजी के नाम ज़मीन थी वो तो उसी चक्कर में वो उनने मुकदमा लिखवा दिया। पापा चार साल पहले एक्सपायर भी हो गए।
जी।
अब मुकदमा फिर ये किसके नाम लिखाया गया आप ये बताइए,
हाँ तो ये जो ना उन्होंने बिना सोचे समझे लिखवा दिया।
बिना सोचे समझे।